अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल free।
Thank you mister Oberoi, आपकी वजह से रंजीत पकड़ा गया। अब आप लोग सब सेफ हैं और साथ में लक्ष्मी टीचर भी ठीक हैं।
Thank you. हाँ, लक्ष्मी टीचर को होश आ गया?
जी, उनको होश आ गया।
वेरी गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। इसका मतलब सब ठीक हो जाएगा।
पुलिस अंकल, मुझे माँ से मिलना है।
हाँ बेटा, वो भी आपसे मिलने के लिए तड़प रही हैं, जाइए उनसे मिल लीजिए।
चाहिए, हमने रंजीत का बयान ले लिया है, वो गिरफ्तार हो जाएगा।
Thank you so much.
What? क्या कह रही हैं आप? ऋषि, एक बैड न्यूज़ है।
क्या बैड न्यूज़ है?
मॉम को हार्ट अटैक आ गया।
मॉम?
हाँ।
मॉम, मुझे बात करनी है मॉम से।
मेरी बुआ से भी बात हुई ऋषि, हमें अभी क्या अभी निकलना होगा।
क्या बोला और क्या बोला बुआ ने?
नहीं बोला कि हार्ट अटैक आ गया और हमें जाना होगा। ऋषि प्लीज। ऐसे
क्या हुआ? मॉम को हार्ट अटैक आ गया है।
क्या?
हाँ।
कैसे, कब?
हमें निकलना होगा, अर्जेंटली निकल।
सिस्टर आप ये छोटी बच्ची पारो उसको दे दीजिएगा, हमें जल्दी निकलना पड़ेगा यहाँ से।
उसकी मासी आ गई है।
वेरी गुड, तो वो पारो का ख्याल रख लेंगे और लक्ष्मी टीचर के भी। हमें अर्जेंटली वापस घर जाना होगा। ओके ओके, जल्दी जल्दी चलो।
ऋषि प्लीज पारो के बारे में मत सोचो, उसकी मासी है यहाँ उसका ध्यान रखने के लिए। अभी मॉम को हमारी जरूरत है, तो प्लीज।
हाँ हाँ मलिश्का।
पक्का माँ, आप ठीक हो ना?
हाँ बेटा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, कुछ नहीं हुआ मुझे। और मेरी पारो को गले लगा के ना मुझ में बहुत सारी एनर्जी आ गई।
और मेरे अंदर तो बहुत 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 ज्यादा एनर्जी आ गई है। मैं तो डैड से गले लग गई हूँ ना। माँ सच्ची में डैड सुपर हीरो है, उन्होंने हमें बचा लिया और वो गंदे रंजीत अंकल को भी पकड़ा दिया। अब वो गंदे रंजीत अंकल जेल में चक्की पिसेंगे, ऐसे ऐसे ऐसे। ये सब डैड ने किया माँ, डैड ने हम सबको बचा लिया।
पारो, डैड है कहाँ? उन्हें thank you बोलना है ना।
अरे वो बस आ रहे ही होंगे।
आराम से।
अरे डैड कहाँ गए? वो तो साथ में ही थे।
बेटा ये आपके लिए, वो जो आपके साथ थे ना, उन्होंने आपको दिया है। वो लोग चले गए हैं।
कहाँ चले गए?
उन्हें मुंबई जाना था शायद।
डैड चले गए।
दी, दी तुझे होश आ गया? तो कैसी है? हाँ, कमजोरी महसूस हो रही है क्या?
बिल्कुल ठीक हूँ।
ओ बहनों, मैं भी हूँ।
पारो तू भी आजा, आजा, तू मेरे पास आ, मेरी प्यारी पारो। शुक्र है तू ठीक है, शुक्र है तू भी ठीक है दी।
शालू, तू मिस्टर ओबरॉय से मिली क्या?
नहीं।
देख ना शालू, हम उनसे मिल ही नहीं पाए, वो वापस चले गए। वो इतनी दूर तक आए थे, हमारी इतनी मदद की और हम उन्हें thank you भी नहीं बोल पाए।
दी कोई बात नहीं ना, शायद उनसे मिलना आज लिखा ही नहीं होगा। कोई खास दिन, कोई खास समय, कोई खास मौके पे मिलना होगा। वैसे ये सब बातें छोड़, सबसे बड़ी बात यह है कि तू ठीक है, पारो ठीक है, और वो कमीना रंजीत वो जेल में है। अब वो हमें तंग नहीं करेगा कभी।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
मॉम, मैं आ गया हूँ मॉम, कुछ नहीं होगा आपको। Mom, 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 क्या हुआ आपको? मॉम, बुआ का फोन आया था, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, हार्ट। मॉम आप यहाँ क्या कर रही हैं? हॉस्पिटल क्यों नहीं गए अभी तक हम लोग?
मॉम की इतनी चिंता है तो मॉम की बात क्यों नहीं मानते?
मॉम मानूंगा आपकी सारी बात मानूंगा, प्लीज पहले आप हॉस्पिटल चलिए मॉम प्लीज।
हम ठीक हैं, कुछ नहीं हुआ है हमें।
एक्चुअली तुम लोगों को यहाँ पर झूठ बोलकर बुलाया गया है।
मॉम आपको आइडिया है कि क्यों
ऋषि, भाभी ने कुछ नहीं किया, जो कुछ भी किया है मैंने किया है, ये मेरा ही आइडिया था, क्योंकि हम सबको डर था कि तुम लोग कहीं वहां गांव में ही ना रुक जाओ, इसलिए आज की आज वापस बुलाने के लिए मैंने ये प्लानिंग की।
ये आपने किया मॉम, ये प्लान था। आपको आइडिया भी है हम कितना टेंशन में आ गए थे, कितना परेशान हो गए थे हम लोग। पूरे रात से ऋषि भाई को बस ये लग रहा था कि किसी तरह हम घर पहुंचे जल्दी जल्दी, मामी की तबीयत कैसी होगी, मामी कैसी होगी। अरे गाड़ी खुद ड्राइवर को टैक्सी चलानी दी उन्होंने, खुद टैक्सी चलाकर आए ताकि जल्दी जल्दी बस यहाँ पर पहुंच सके। पूरे रास्ते परेशान थे कि मामी होगी कैसे, क्या हालत होगा उनका, और आप यहाँ पर ये झूठ बोल रहे हो, आप प्लानिंग कर रहे हो मॉम हमारे लिए, हमारे साथ प्लानिंग, ये ऐसी प्लानिंग होती है?
आयुष, हो गया? देखो, तुम्हें अपने ऋषि भाई की चिंता है ना, I am really happy to hear that, लेकिन तुम्हें अपनी मामी की चिंता नहीं है? तुम्हें आइडिया भी है वो ऋषि के लिए कितनी परेशान थी, मलिश्का के लिए, तुम्हारे लिए। तुम लोग तो वहां चले गए लाइक ब्रेव हीरोज, मौत को इनवाइट करने के लिए। एक बार भी हमारे बारे में सोचा? तुम्हें आइडिया भी है हम सबको तुम्हारी कितनी चिंता है, कितना प्यार करते हैं हम सब तुमसे।
हुआ? यहाँ पे सब एक दूसरे से प्यार करते हैं, पर आपने झूठ बोल के बुलाया हमें यहाँ पे, और ऐसा झूठ it's really not done.
Rishi,
What is not done, Rishi? हाँ, what is not done? आज तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है तो it is not done. और जो तुम हमारे साथ करते आए हो उसका क्या? हमने कहा था तुमसे वहां मत जाओ, लेकिन तुम गए। वो ठीक था, वो गलत नहीं था। आइडिया है हमारी क्या हालत हुई, सांस अटक गई थी हमारी, हमारी क्या, हम सबकी सांस अटक गई थी। कैसे कैसे ख्याल आ रहे थे दिल में, ऋषि ठीक तो होगा ना, ऋषि को कुछ हुआ तो नहीं होगा ना, उनके किडनैपर्स ने कहीं हमारे बेटे को। कितने खराब ख्याल आ रहे थे हमारे मन में, वो सब सोच सोच के हमें सच में हार्ट अटैक आ सकता था।
Mom, मॉम, पारो को बचाने गया था वहां पे।
क्यों?
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
सारी मंडली यहीं डेरा जमा के बैठी हुई है। मुझे देख लिया तो सवाल जवाब शुरू हो जाने। कितने चले हो बहन जी? एक काम करती हूँ, पीछे के रास्ते से चली जाती हूँ। अभी तो किसी ने देखा भी नहीं है मुझे, यही सही रहेगा।
मम्मी जी कहाँ जा रहे हो?
पुत्र, मैं सोच रही थी कि गुरुद्वारे मत्था टेक आती हूँ, थोड़ा जी घट रहा था मेरा, है ना। दर्शन करूंगी बाबा जी के तो चंगा लगेगा। और वैसे भी मैं सबके लिए अरदास करना चाहती हूँ कि इस घर की सुख शांति बनी रहे। मैं नहीं चाहती कि हमारे घर में अब कोई नया कलेश हो। पुत्र।
ओल्ड फॉक्स बाहर जा रही है हीर, तैयार रहना।
पर तू जाएगी कैसे? ड्राइवर तो है ही नहीं घर पे।
कोई नहीं जी, मैं कैब करके चली जाऊंगी।
बोले मम्मी जी, तो जी कैब क्यों करनी है? वो मैं है ना, मैं छोड़ देना।
ना ना जीते, मैं चली जाऊंगी।
मम्मी जी आप कैब से क्यों जाओगे? वो मैं छोड़ देता हूँ ना।
ना ना जीते, मैं कैब से चली जाऊंगी ना।
जीता ओल्ड फॉक्स को छोड़ने की जिद कर रहा है।
कुछ भी करके जीते को रोक, वरना मम्मी जी जर्नैल के पास नहीं जाएंगी।
नहीं नहीं, खेचल की लोड़ है, मैं छੱਡ देना ना सच्ची।
ओफो जीते, अगर मम्मी जी कह रही हैं कि उनका अकेले जाने का मन है तो जाने देना। और वैसे भी सनी सिमरत के स्कूल के आने का टाइम हो चुका है, तुझे तो पता है आते ही वो तुझे ही ढूंढते हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रही है हीर, मैं चली जाऊंगी ना, एकदम भली चंगी हूँ, जा सकती हूँ।
चलो ठीक है, लेकिन मैं ਤੁਹਾਨੂੰ कैब तक ਛੱਡ देना बाहर। आ जाओ।
आज। अच्छा जी।
बात बन गई।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
वो कैब से उतर रही हैं।
यशिका, तू उन पे नजर रख, मैं बस अभी आ रही हूँ। भैया अब यहाँ से राइट लेना।
अरे आपको लगी तो नहीं?
नहीं लगी, तुम जाओ। नहीं लगी,
अरे लगी क्या?
यहाँ से लेफ्ट। भैया यहीं पे रोको, यहीं पे रोको, रुको रुको रुको।
कहाँ चली गई?
यशिका, क्या हुआ?
अरे यार वो अभी तो यहीं थी, पता नहीं कहाँ गायब हो गई। मैं कब से ढूंढने की कोशिश कर रही हूँ। बड़ी तेज निकली यार तेरी ओल्ड फॉक्स, गायब ही हो गई है।
ओह गॉड, कहाँ गई होंगी मम्मी जी?
पर एक बात का यकीन तो मुझे पक्का हो गया है, यही जर्नैल के साथ मिली हुई है और उसकी हेल्प कर रही है।
कोई बात नहीं, आज मम्मी जी बच के निकल गई तो क्या हुआ, तू उन पे नजर रखना, आज नहीं तो कल हमें और एक मौका मिल ही जाएगा।
क्या हुआ? किसका मैसेज है?
जर्नैल का, वो मिलना चाहता है।
What? Wait a minute, अगर जर्नैल तुझसे मिलना चाहता है तो ये ओल्ड फॉक्स किससे मिलने आई है?
ये जिस पार्टनर की बात कर रहा था वो कहाँ है?
क्या हुआ, क्या सोच रही हो?
My बहुत फिल्मी वाली फीलिंग आ रही है मुझे, जैसे कि मैं स्मगलर हूँ और शाकाल के अड्डे पे गुंडे के साथ डील करने आई हूँ।
तुम्हें मैं गुंडा दिखाई देता हूँ?
और बुरा मान गए, लेकिन मैंने खुद को भी तो स्मगलर ही कहा ना। एनीवेज, काम की बात करें।
Good, let's come straight to the point. तुम्हें मेरी मदद करनी होगी जीते को मारने में।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
परफेक्ट। बस एक चीज की कमी रह गई, किसी की नजर ना लगे तुम्हें इशिका। वैसे भी आज का दिन भी मेरा है, सबकी नजरें मुझ पर होंगी, गुड़ी भी मैं ही लगाऊंगी और अपने सजावट के लिए कुछ सामान भी ले जाऊंगी। वैसे भी सोसाइटी की सारी औरतें मेरे पास आती हैं। बेचारी भवानी तो कोने में चुपचाप सिर्फ देखती रहेगी, गुमसुम सी, उदास सी। सो सैड ना। जरूर सोसाइटी की औरतें आई है मुझे लेके जाने। क्या कर रही हो यहाँ पे? किसी ने देखा तो नहीं?
फिलहाल मुझे तो किसी ने नहीं देखा, लेकिन मैं आपको कब से कॉल पे कॉल किए जा रही हूँ, आप फोन क्यों नहीं उठा रही थी? इसलिए मुझे खुद आना पड़ा आपको ये बताने के लिए कि विराट सिंह आहूजा इस जांच पड़ताल में लगा हुआ है कि किंग विराट कॉरपोरेशन का असली मालिक कौन है। आज सुबह ही मेरे हेड डिपार्टमेंट में कॉल आया था और वहीं से मुझे भी पता लगा है। मुझे तो लगता है आज उसे सच का पता लग जाएगा कि जहान कौर के घर के डीलिंग में जो भी धोखाधड़ी हुई है उस सब के पीछे आप हैं। इसलिए आप ये सोचिए कि आपको कोई एक्शन लेना है या यहाँ से भाग लेना है, क्योंकि वो विराट और भवानी चिटनिस आपको छोड़ेंगे नहीं।
गॉड, ओह गॉड, क्या करूं मैं? किसी भी हालत में मेरा नाम सामने नहीं आना चाहिए। मेरा नाम सामने आ गया तो मैं कहीं की नहीं बचूंगी। गॉड, मैं क्या करूं, क्या करूं? और मैंने बबीता जी को भी सच नहीं बताया, वो भी मेरा साथ नहीं देंगी, कोई मेरा साथ नहीं देगा। मैं
भाई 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 भाई, अम्मू इधर आ, इतनी सुंदर लग रही है।
सच्ची?
एक एक मिनट, काला टीका लगाने दे।
हाँ रुक, तूने मुझे काला टीका लगाया ना?
हाँ।
मैं तुझे काला चश्मा पहनाऊंगी ताकि तू ना आलतू फालतू लोगों की बातों में ध्यान ना दे। बाय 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 bye, कितनी छान दिसते।
तेरा चश्मा कहाँ है?
मेरा ओ, ये ले, मैं रेडी हूँ। ऑलवेज।
हाँ, एकदम कड़क। अमू, तूने मेरे लिए और जहान के लिए कितनी सुंदर साड़ी लाई। Thank you.
तू ना मुझे थंकू वंकू बोलना बंद कर दे, बापा को थंकू बोल। आई, मेरा ना आज इंटरव्यू अच्छा गया।
हाँ?
मुझे लगता है ना ये बैंगलोर वाली नौकरी ना मिल जाएगी मुझे, और एक बार सैलरी शुरू हो गई ना तो जहान आंटी का
घर भी वापस लाएगी, अच्छे से जानती हूँ।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
ए हर्षु, जल्दी आ।
आया?
वो लाठी कहाँ है? हाँ ये ले, वो बांध दे और कस के बांधना।
हाँ।
तू मेरा कोई ना होके भी कुछ मैं जाती हूँ।
हाँ मैं देख लूँ।
जो भी तूने कैसे किया रे जिया को
बड़ी खुश लग रही हो, लगता है मुझसे दूर जाने की खुशी है। पूरी कोशिश करूंगा कि तुम्हारी खुशी दुगनी हो जाए बैंकर। इस गुड़ी पाड़वा तुम्हारी जहान आंटी को उनका घर वापस मिल जाए।
तू सूरज लागे, तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लागे।
कितना सुंदर दिख रहा। अरे वाह अम्मू, इस बार तो पिछले साल से सुंदर सजावट की है।
करना ही था ना काकू, आप आई को जानती है ना, जो भी करती है दिल से करती है। काकू मुझे बोलो ना, गुड़ी पे कौन सी साड़ी लगाऊं? ये
अरे कोई भी लगा दे, एक ही बात है।
ऐसे कैसे कोई भी लगा दूं, आप बताओ ना।
अरे अम्मू तू देख लेना, तुझे जो पसंद है ना वो लगा दे। हाँ देख ले तू। ए भवानी, थांब ना तिकडे, थांब।
अगो भवानी, इस साल इतनी सुंदर सजावट की है तुमने, हम तो बहुत खुश हुए देखकर।
सच्ची है ना? या ना या।
हाँ, या। चल चल चल।
अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया, अपना बना ले मुझे, अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया, दिल के नगर में शहर तू बसा ले।
अरे अमू, हाय, वो तोरण लेके आना। आई।
आई तुझे याद है, जहान आंटी के घर हर साल मैं ही तोरण लगाती थी, फिर हम लोग रंगोली बनाते थे। काश इस साल ऐसा हो पाता।
होगा, ऐसा ही होगा।
वो भी बहुत जल्द मैं आपको आपका घर वापस दिलवा के रहूंगा जहां कौर आंटी।
अरे आप लोगों की बातचीत खत्म हो गई हो तो चले गुड़ी स्थापित करें।
नहीं नहीं अभी नहीं, तू ये झंडे रख के आ, पहले हम डांस करेंगे फिर बाकी सब होगा।
डांस?
हाँ हाँ, सब आएंगे उसके बाद हम गुड़ी स्थापित करेंगे। अब चलो।
आई मैं।
हाँ।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
क्या हुआ? क्या हो रहा है?
क्या मिला है? अरे पनीर टिक्का। मुझे सबकी तबीयत खराब हो रही है।
क्या? अरे रजनी, ये सब क्या हो रहा है रजनी? अरे
प्लान सक्सेसफुल। सबकी हालत खराब हो रही है, अब प्लस फैमिली भी सेफ है।
Thank God Mohan. चल इतना स्माइल मत कर।
ओह सॉरी।
क्या हो रहा है सब? कोई पानी लेके आइए प्लीज। क्या हो रहा है? Are you okay? It's okay. Okay. What happened? क्या हुआ?
कुछ तो मिलाया है खाने में।
खाने में कुछ तो खराबी है।
खाने सबको गड़बड़ हो रही है। जब से हमने ये पनीर स्नैक्स खाए हैं सबकी हालत खराब हो गई है।
ये सब खाने की वजह से हुआ है।
खाते ही सारी हालत खराब हो गई। किसने बनाया ये खाना? क्या डाला इस खाने में? बाकी खाते ही हालत सबकी खराब हो गई। बाहर निकालो जिसने भी खाना बनाया।
इस लड़की ने बनाया खाना।
इसी की वजह से सारी गड़बड़ हुई है। मैंने इसे अपने दादू को कहते हुए सुना था, इसी ने पनीर का स्नैक्स बनाया हुआ है।
नहीं नहीं, किसी गलती नहीं है, मैं कुछ करता हूँ।
तुमने बनाया ये खाना जिसे खा के सारे लोग बीमार पड़ गए? ऐसे खिलवाड़ करते हैं लोगों की सेहत के साथ।
देखिए कोई गलतफहमी हुई है।
और ऐसे आवभगत करते हैं मेहमानों की।
क्यों किया तुमने हमारे साथ ऐसा? क्यों किया ये खिलवाड़? अरे ये देखो इन्हें क्या हो गया, कोई डॉक्टर को बुलाओ।
मैं बुला रहा हूँ, मैं बुला रहा हूँ, मैं बुला रहा हूँ।
प्लीज काम डाउन, सब ठीक हो जाएगा।
हेलो, हाँ मैं कृष्णा कक्कर बोल रहा हूँ, मैं आपको लोकेशन भेज रहा हूँ, आप जल्दी इसी वक्त यहाँ आइए। It's an emergency. Yes, it's very urgent, please please ASAP.
अरे एक डॉक्टर से क्या होगा, इतने सारे लोग बीमार हैं।
हाँ आ रहे हैं, वो लेके आएंगे अपने साथ। आप बैठ जाइए।
अरे देखो, अरे मर तो नहीं गई?
नहीं नहीं नहीं, आंटी आंटी जिंदा है वो।
अभी जिंदा है लेकिन मर भी तो सकती है। क्या डाला था तुमने खाने में? क्यों किया तुमने हमारे साथ ऐसा खिलवाड़? सब कुछ तुम्हारे बेकार खाने की वजह से हो रहा है।
देखिए ऐसा नहीं है ये।
बीजी, वैशु, जाओ तुम सबको बुला के ले आओ। तुम दोनों भी आओ।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
कौन है? आई। आप
इंस्पेक्टर राणे, आप प्राची हैं?
जी।
आपको हमारे साथ चलना होगा।
चलना होगा मतलब किस सिलसिले में? क्या क्या बात है?
आप चलिए, वहां सब पता चल जाएगा।
नहीं सर, मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि आप ऐसे नहीं मुझे बोल सकते ना। चलिए मैं बिजी हूँ, आप रीजन भी नहीं बता रहे। मेरी दोस्त की शादी है, मैं वहीं जा रही हूँ, सब मैंने ऑर्गेनाइज किया है। एक बार उसकी शादी अच्छे से हो जाए फिर आप आ जाइए, फिर बात करते जो भी है।
मैडम, शादी तो अच्छे से तब होगी जब आप अच्छे से होने देंगी।
क्या क्या बोल रहे हैं आप, ये क्या मतलब है?
आपके बनाए हुए खाने में मिलावट है। वो खाना खा के शादी में मेहमानों की तबीयत बिगड़ गई है, उल्टियां कर रहे हैं लोग, और कुछ लोग तो हॉस्पिटल में भी एडमिट हुए हैं।
क्या? ऐसे कैसे? ये क्या बोल रहे हैं आप? कैसे हुआ ये?
अब इसका जवाब तो आपको ही देना है ना, इसलिए आपको साथ ले जाना है। फूड पॉइजनिंग के आरोप में मैं आपको अरेस्ट कर रहा हूँ। ले चलो इन्हें।
अबे जल्दी चल यार। अबे भाई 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 चल। भाई भाई भाई,
रुक रुक वरना बचेगा नहीं।
अबे भागो,
छोड़ूंगा नहीं तुम्हें। बोला था मैंने। हाँ? बता कौन है तू, बता किसके लिए काम करता है, क्यों किडनैप किया उसे? बता क्यों किडनैप किया उसे, किसके लिए काम करता तू? कौन है तू, कौन है तू? दिखा अपनी शक्ल। किसने भेजा तुझे, किसने भेजा?
ये क्या किया तूने? मार डाला? अरे मर गया है ये।
अबे नहीं मरा ये।
नहीं मरा तो मर जाएगा, बहुत जोर से मारा है। पुलिस, अब हम भी मारे जाएंगे। जल्दी यहां से इसको उठा।
गाड़ी तो दूसरी गली में पार्क किया हुआ है।
अरे चलना, वहीं लेके चलते हैं। चल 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 चल।
उठाओ उठाओ यार।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। पूरा एपिसोड देखने के लिए ZEE5 app download करें।
क्या कर क्या रही हो नीचे, क्या कर रही हो?
बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा, बंदिया दहलीज लंघ के ना जा। नैना बेचारे रो रो के हारे,
दोनों के दिल रो रहे हैं ना, प्यार के लिए रो रहे हैं, तो हम दोनों के दिल में प्यार ही तो है, हम एक क्यों नहीं हो सकते?
रुक जा रे ना जा रे, रुक जा रे जा रे।
अबे कहाँ गए ये सब लोग यार? तू वहां देख, तू मेरे साथ कमरे में आ। अबे इतने बड़े घर क्यों बनाते हैं रईस लोग? या छुपन छुपाई खेलने थोड़ी आए यार। अलमारी चेक कर, देख। अरे यार मेरा दिमाग खराब हो रहा है। अबे जल्दी आ यार। कोई मिला क्या?
बंदिया तू मुंह मोड़ के ना जा, बंदिया दहलीज लांग के ना जा। नैना बेचारे।
जल्दी आओ, जल्दी आओ, बाहर आओ, जल्दी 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 आओ। देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम यहाँ से कहीं मत जाना, तुम यहीं पर रहना। मैं पूरे परिवार को यहाँ पर लेकर आता हूँ। देखो सारी फैमिली बिखरी हुई है, हमें इस घर से जल्द से जल्द बाहर निकलना होगा। ये गुंडे बहुत खतरनाक है, कभी भी कुछ भी कर सकते हैं, समझी तुम?
मतलब करण?
अरे मतलब साफ है, तुम इस वक्त सेफ जगह पर हो। मुझे पूरी फैमिली को लेकर यहाँ पर आना है। हमें यहाँ से जल्द से जल्द निकलना पड़ेगा इस घर से बाहर, समझ रही हो ना तुम? हैं?
हाँ।
और जब तक मैं नहीं आता ना तब तक आवाज मत करना और किसी को दिखना मत, ओके? छुप के रहना, छुप के रहना। या कहीं भी अलमारी के पीछे कहीं पे भी छुप जाओ। मैं अभी आ रहा हूँ पूरी फैमिली को लेकर।
करण, करण, ये करण अकेले चला गया, बहुत डेंजरस है और प्रीता भी तो इसी घर में घूम रही है। नहीं नहीं नहीं, मैं करण को अकेले नहीं छोड़ सकती, मुझे उसके साथ रहना होगा।
चल।
अरे गन निकाल दी, भागो भागो, गोली मार देगा।
मार गोली मार।
आप मुझे क्यों मारना चाहते हैं?
मुझे यहाँ पे मर्डर करने का काम मिला है। अगर मैंने मर्डर कर दिया तो मुझे बहुत सारे पैसे मिलेंगे।
मुझे मारने के आप कोई पैसे नहीं मिलेंगे।
वो हमें मालूम है कि किसको मार के कितने पैसे मिलेंगे। और मरने वाला कभी अपनी मौत नहीं चुनता, मारने वाला चुनता है सामने वाले की मौत।
प्लीज भैया, मुझे मार के आपको क्या मिलेगा? प्लीज प्लीज मुझे।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। पूरा एपिसोड देखने के लिए ZEE5 app download करें।
आप लोग मुझसे इतनी बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं, मुझ पे इतने बड़े इल्जाम लगा रहे हैं कि मेरी वजह से इस घर में झगड़े होते हैं, मेरी वजह से इस घर में इतनी प्रॉब्लम होती है, तो मुझे भी तो पता होना चाहिए ना कि आखिर क्या झगड़े करवा दिए मैंने, ऐसा क्या करा है मैंने।
क्योंकि तुम इस फैमिली में जब भी आई हो ना, हमारी फैमिली डेंजर में आ गई है।
तुम इस फैमिली के लिए एक बुरा साया हो।
बुआ?
क्या मैं बुरा साया हूँ? क्या कैसे कह सकती हैं आप ये?
नहीं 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 प्रीता, ऐसी कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। तुम कुछ मत सोचो इस सब के बारे में। देखो मॉम और बुआ ना कुछ भी बोल रही हैं इस वक्त, इनकी बातों को सीरियसली मत लो, हैं? बिल्कुल सीरियसली मत लेना इनकी बातों को। प्लीज, क्या कर रहे हैं आप लोग?
ऐसे किसी पे इतने बड़े बड़े इल्जाम नहीं लगते हैं। अगर मुझे इतनी बड़ी बातें कही जा रही हैं तो मैं भी जानना चाहती हूँ कि आखिर बात क्या है, किस बेसिस पर मुझ पे इतने बड़े बड़े इल्जाम लग रहे हैं।
हाँ, तुमने कुछ नहीं किया।
हाँ, एक मिनट करण, प्रॉब्लम ये है ना कि तुम्हें कुछ याद नहीं है।
मतलब?
मतलब कुछ नहीं प्रीता, मैंने कहा ना तुमसे, इनकी बातों को इतना सीरियसली मत लो। एक्चुअली क्या है ना, घर के अंदर गुंडे घुसाए हैं, घर का माहौल टेंस है, इसलिए टेंशन में कुछ भी बोल रही हैं।
नहीं, मैं सुनना चाहती हूँ, आज मैं सुनना चाहती हूँ कि प्रॉब्लम क्या है मुझसे सबको, किस वजह से मुझे ये सब कुछ सुनाया जा रहा है। बिना आग के धुआं नहीं उठता है करण। ठीक है, बताइए मुझे, ऐसी क्या गलती कर दी मैंने जो मुझे ही नहीं पता है, मुझे याद नहीं है?
अरे कोई वजह नहीं है।
नहीं, मुझे भी पता होना चाहिए, मुझे सच बताइए।
तुम सच जानना चाहती हो ना? मैं बताती हूँ सच क्या है।
नहीं मॉम, आप कुछ नहीं बताएंगे, आपको मेरी कसम मॉम, प्लीज मॉम प्लीज।
कसम देकर आपने अपनी मॉम का मुंह तो बंद करा दिया, लेकिन सच का मुंह बंद नहीं होता है। आज नहीं तो कल मुझे सच पता चल ही जाएगा।
कोई सच नहीं है प्रीता, कोई बात नहीं है, सच कह रहा हूं, कुछ ऐसा नहीं है, बस ऐसे ही ये सब बातें हो रही हैं। सच में कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, प्लीज विश्वास करो मेरा।
नहीं करण, कोई ना कोई वजह तो जरूर है। आप लोग मुझसे इतनी नफरत करते हैं, इसके पीछे डेफिनेटली कोई वजह है, क्योंकि मेरे हिसाब से तो मैंने कुछ गलत किया ही नहीं। अगर आपने अपनी मॉम को कसम दी है तो मैं भी आपको कसम देती हूँ, मेरी दोस्ती की कसम कि मुझे बताइए। आपने अपनी मॉम को तो कसम दे दी ना, अपनी बुआ को कसम मत दीजिएगा। करीना जी, आप मुझे बता रही थी ना, आप मुझे बताइए आखिर क्या बात है?
नहीं, देखो मॉम, देखो बुआ, आज यहाँ पर जो भी होगा ना उसके लिए आप जिम्मेदार होंगी, मैं सच कह रहा हूँ। और जो कुछ होने जा रहा है ना यहाँ पर, उसके बाद अगर किसी को कोई भी तकलीफ हुई, कुछ भी हुआ, तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ आप ही जिम्मेदार होंगे और कोई जिम्मेदार नहीं होगा। और इस सब के बाद मैं कैसे रिएक्ट करूंगा ये मैं भी नहीं जानता हूं। मैं आगे क्या बोलूंगा, किससे क्या करूंगा, उसके बाद में आप मुझसे जिंदगी भर बात करें या ना करें, आपको कितना बुरा लगे या ना लगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
शक्ति बेटा, ये सिर्फ प्रूव करने का एक तरीका था कि शिव वाकई में अपना मेंटल बैलेंस खो चुका है। उस कलश में गायत्री की अस्थियां नहीं बल्कि हवन की राख थी। देखा आपने? देखा अभी यहां क्या हुआ? कोई बेटा अपनी मां की अस्थियों के साथ ऐसा कर सकता है क्या? खेल सकता है ऐसे वो अपनी मां की अस्थियों के साथ? गायत्री की अस्थियों का शिव पर कोई असर नहीं हुआ। अगर वाकई में उसने अपनी मां की जान ली होती तो क्या वो अपनी मां की अस्थियों को देखकर कुछ नहीं कहता?
प्लीज प्लीज बंद कीजिए ये बकवास। ये बिल्कुल भी साइंटिफिक नहीं है, इससे कुछ प्रूफ नहीं होगा। अरे जो बेटा अपनी माँ को इतनी बेरहमी से मार सकता है, क्या वो उसकी अस्थियों से खेल नहीं सकता?
हाँ, नहीं खेल सकता। ये प्रूवन फैक्ट है कि अगर खूनी के सामने उसने जिसका खून किया, अगर उसका कोई भी बॉडी पार्ट उसके सामने लेकर आता है ना, तो वो कोई ना कोई रिएक्शन जरूर देता है। अब वो गिल्ट हो, दर्द हो, गुस्सा हो, कुछ भी, लेकिन कोई रिएक्शन जरूर निकलता है। लेकिन डॉक्टर शिव ने रिएक्ट नहीं किया। अरे वो तो बस अपनी चॉकलेट ढूंढ रहे थे।
ये सही कह रही है। डॉक्टर शिव के बिहेवियर से नहीं लगता कि उन्हें अपनी मां की मौत के बारे में कुछ भी याद होगा।
इस बात से ये भी साबित होता है कि डॉक्टर शिव फिलहाल कोई नाटक नहीं कर रहे। पापा जी, मां की अस्थि कलश से ये तो साबित हो गया कि डॉक्टर शिव मेंटली अनस्टेबल है।
लेकिन वो कभी ना कभी तो ठीक होंगे ना। और जब उन्हें पता चलेगा कि उन्होंने अपनी माँ की अस्थियों के साथ क्या किया है, तो उन पर क्या बीतेगी, उस गिल्ट से कैसे बाहर आ पाएंगे ये?
शक्ति बेटा, ये सिर्फ प्रूव करने का एक तरीका था कि शिव वाकई में अपना मेंटल बैलेंस खो चुका है। उस कलश में गायत्री की अस्थियां नहीं बल्कि हवन की राख थी।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
इनसे कहिए कि अभी के अभी डॉक्टर शिव को छोड़े, वरना इस वीडियो को हम 5 मिनट के अंदर वायरल कर देंगे। नौकरी तो जाएगी, साथ में कोर्ट केस भी बन जाएगा। मेंटल हेल्थ केयर 2017 सेक्शन 95 क्लॉज 1 के मुताबिक किसी भी पेशेंट को मसल रिलैक्सेंट इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी देना मना है, और अगर देना भी हो तो परिवार की रजामंदी चाहिए होती है। यहाँ पे परिवार की रजामंदी के खिलाफ इस आदमी को इलेक्ट्रिक शॉक थेरेपी दी जा रही है, वो भी इनके कहने पर। मैजिस्ट्रेट गौतम शर्मा। और ये डॉक्टर्स इनके साथ मिले हुए हैं, यहीं इस गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम करते हैं।
नहीं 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 नहीं, हम शॉक ट्रीटमेंट नहीं दे रहे थे।
तो क्या कर रहे थे आप, बताइए क्या चल रहा है यहाँ पे? और ये इन सब की सूत्रधार है मंदिरा कश्यप, जो शहर की जानी मानी हस्ती है, जो अपने निजी फायदे के लिए डॉक्टर शिव पर ऐसा इनह्यूमन टेस्ट करवा रही है।
नहीं नहीं, आप गलत समझ रही है, ऐसा कुछ नहीं है। हम कोई टेस्ट नहीं करवा रहे, हम तो बस टेस्ट करवाने का नाटक कर रहे हैं ताकि हमें पता चले कि शिव सच में पागल है या नहीं। कोई टेस्ट नहीं हो रहा है यहाँ पे।
इनसे कहिए कि अभी के अभी डॉक्टर शिव को छोड़े, वरना इस वीडियो को हम 5 मिनट के अंदर वायरल कर देंगे। नौकरी तो जाएगी, साथ में कोर्ट केस भी बन जाएगा।
जाओ जल्दी जाओ।
हम जानते हैं कि अगर ये वीडियो हमने रिकॉर्ड नहीं किया होता ना, तो आप डॉक्टर शिव को शॉक थेरेपी देकर रहते। और हम ये भी जानते हैं कि ये सब करने के लिए मंदिरा आंटी ने आपको पैसे भी दिए होंगे।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल free।
Okay done ma'am, अब आप जा सकती हैं।
Okay, thank you so much. Okay, bye.
All okay?
Yeah
Late नहीं हो रहा?
हो रहा है, पर मुझे आपसे कुछ कहना था कि आते वक्त मैं मनन के स्कूल से होते हुए आऊंगी। आज मनन के स्कूल में ओपन हाउस है, तो रिजल्ट कलेक्ट करने जाना है। I just hope इस बार लड़के ने अच्छे मार्क्स लाए हों।
तथास्तु, जो आपने मांगा आपको मिल जाएगा। अरे कैसे टेंशन ले रही हैं आप? बेटा किसका है वो?
बेटा तो आपका है ना, तभी तो रिजल्ट का डर है।
अकेला मेरा थोड़ी, थोड़ा आपका भी है। <laughs> इसलिए और अच्छा करेगा, टेंशन मत लो। आप जाइए and have a good time and don't forget that you are owner of the company, not an employee of the company. Show late भी होगा, आराम से जाइए।
पर आपको तो पता ही है ना कि मुझे लेट होना अच्छा नहीं लगता। So see you soon, bye.
मुझे लेट होना ना गुनगुन बिल्कुल पसंद नहीं है, पर आज जो तुमने किया ना उससे दिल दुखा है मेरा यार। पता, अपने दिल की बात कहना, अपना ओपिनियन रखना, पॉइंट ऑफ व्यू रखना एक अलग बात होती। जिद करना, किसी बात पर अड़ जाना, ये गलत है ना।
पर मोहन, अगर गुनगुन इतना इंसिस्ट कर रही है, इतना अड़ गई है, तो कोई बात तो जरूर होगी ना। मुझे लगता है कि हमें वो घर नहीं लेना चाहिए।
मेरा आज अगर इसकी एक जिद मान लेंगे ना तो लाइफ टाइम इसकी नाजायज मांगे पूरी करनी होगी।
पर मोहन,
और मैं उन फादर्स में से नहीं हूं जो पहले अपने बच्चों को बिगाड़ते उसके बाद लाइफ टाइम बच्चों के नाम से रोते। हम वो घर खरीदेंगे एंड that's final. पता नहीं वो लोग हमारे बारे में क्या सोच रहे होंगे। थोड़ा पानी पी लो तुम।
बस कंफर्टेबल दादी, कंफर्टेबल। सोते हुए ना ये चश्मा नहीं लगाते, बुढ़ी हो गई आप।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
हेलो, हाँ हाँ, मैं ऑन my way, बस थोड़ी देर में पहुंच जाऊंगी। या लगता है ये लोग आ गए। एक काम करती हूँ, इनसे मिल लेती हूँ।
ओह गॉड, कितना ट्राई किया कि पापा यहाँ ना पहुँचे, लेकिन तभी भी सारी मेहनत वेस्ट हो गई। कुछ भी हो जाए पापा और राधा फेस टू फेस नहीं आना चाहिए। अगर पापा ने राधा को देख लिया तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। कुछ करना होगा।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके favourite TV shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
इससे पहले कि मैं कुछ ऐसा बोल जाऊं जिसका अफसोस तुम्हें भी हो और मुझे भी हो, चल जाओ यहाँ से।
मैंने कहा जाओ।
सॉरी, ना चाहते हुए भी तुम पे गुस्सा करना पड़ रहा है। पर तुम जिस राह पे चल पड़ी हो ना, उसकी असलियत दिखाने के लिए तुम पे गुस्सा करना बहुत जरूरी है। तुम्हारा दिल दुखा के मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ हुई है Mannat. I am sorry Mannu, I am sorry.
मैं ना ईमेल पर बात करता था उससे, कभी उसकी सूरत, उसकी खूबसूरती नहीं देखी मैंने। उसे देख लेता तो शायद मोहब्बत में मिलावट हो जाती ना।
तुम्हारी याद में पता नहीं कैसे जीते रहे, तुम्हें देखेंगे तो कहीं मर ना जाए।
मैंने अपनी आंखों में उसकी एक तस्वीर बनाई थी और जब मैं मन्नत से मिला तो वो हूबहू वैसी ही थी जैसे मैंने सोचा था।
आज का दिन बहुत मुबारक दिन है। आज के दिन मैं अपनी मोहब्बत के सामने अपने घुटनों पर जाकर उसका हाथ मांगूंगा।
आज के दिन मैं अपने बचपन की मोहब्बत अपने प्यार का इजहार करना चाहता हूँ।
के सामने
I love you so so much.
बोलो ना मन्नत, क्या ये रिश्ता मंजूर है तुम्हें?
नहीं, मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं है। मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती सुभान। सच्चाई ये है कि फरहान मेरा बॉयफ्रेंड है, मेरा बॉयफ्रेंड है, मेरा बॉयफ्रेंड है, मेरा बॉयफ्रेंड है।
जब मन्नत को मुझसे प्यार ही नहीं था तो उसने मुझसे इतनी बातें क्यों की? वो क्यों मेरे इमोशंस को समझने का नाटक करती रही? जब मन्नत को मुझसे कोई लगाव ही नहीं था तो फिर उसने इतने प्यार भरे वर्ड्स को यूज क्यों किया? मन्नत अपने मेल्स में कुछ और है और हकीकत में कुछ और। कहीं ऐसा तो नहीं कि जिससे मैं बात करता था वो लड़की मन्नत ना और कोई और। शायद इबादत। नहीं नहीं, इबादत नहीं हो सकती, वो मन्नत ही थी। वक्त के साथ इंसान बदल जाता है, इतना बदल जाता है ये ही नहीं मालूम था। मन्नत की ये प्यार भरी बातें सिर्फ बातें ही थी। मेरी ही गलती है जो मैं इसे प्यार समझ बैठा।
अम्मी आप
तुम्हें कैसे पता चला कि मैं हूँ?
फूलों को होने का ऐलान नहीं करना पड़ता, खुशबू खुद बता देती है।
एक तुम हो जिसे मेरे छूने से पता चल गया कि मैं हूँ, और एक मैं हूँ जिसने मन्नत को 9 महीने अपनी कोख में रखा, उसे दुनिया दिखाई, लेकिन मुझे एहसास नहीं हुआ कि वो किस तरफ जा रही है। उसने मुझे वो घाव दिया है जो जिंदगी भर नहीं भर सकेगा।
अम्मी आप ही ने सिखाया है ना, वक्त हर घाव भर देता है। आप फिक्र मत कीजिए, सब ठीक हो जाएगा।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री। अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट टीवी shows ZEE5 के साथ बिल्कुल फ्री।
मैं अपने बेटे की बर्बादी नहीं देख सकती और मैं नहीं चाहती हूँ कि दुआ की बदतमीज और बेगैरत लड़की का साया मेरे बेटे पर पड़े।
जबान संभाल के बात करो। तुम मेरी मन्नत के बारे में बोल रही हो।
हाँ, मैं उसी लड़की के बारे में बात कर रही हूँ जिसने मेरे बेटे का दिल तोड़ दिया है। अगर मेरे भाई की बेटी नहीं होती ना तो मैं उसे वो बद्दुआ देती कि वो जिंदगी भर याद रखती।
कायनात, मानती हूँ मेरी मन्नत से गलती हुई है, लेकिन इसका ये तो मतलब नहीं हुआ कि तुम उठते बैठते उस पर कीचड़ उछालती रहो। और अपने गिरेबान में झांक कर देखो कायनात, क्या तुमसे गलती नहीं हुई है? याद करो, तुमने भी अपनी पसंद का लड़का ढूंढा था।
मोहब्बत की थी तुमने भी, मेरा मुंह मत खुलवाओ तुम। बेहतर यही होगा कि मेरी मन्नत को आज के बाद तुम कुछ नहीं बोलोगी। आई बात समझ में?
हिना बैठ जाओ, संभालो अपने आप को, बैठो। चलो, पहली बार मैं हिना की बात से इत्तेफाक करती हूँ। और कायनात, तुम मन्नत को ऐसे बार बार ताने नहीं दे सकती हो। और वैसे भी उस बच्ची ने अब अपनी गलती का एहसास कर लिया है, वो मान चुकी है।
क्या करूं मैं ऐसे एहसास का? इससे मेरे बेटे का टूटा हुआ दिल जुड़ जाएगा या उसे जो जिंदगी भर का गम मिला है वो खत्म हो जाएगा? मेरा जुबान कितना चाहता था मन्नत को, उसे लगता था कि वो कितनी नेक लड़की है, पर वो ऐसी निकली कि किसी ने नहीं सोचा था। शर्म तो आप दोनों को आनी चाहिए कि आप ऐसी लड़की की तरफदारी कर रही हैं जो रमजान के पाक महीने में अपने यार से मिलने के लिए गई थी।
कायनात,
सच कह रही हूँ, अगर ऐसी मेरी बेटी होती ना तो उसका गला घोट कर मैं दरिया में बहा देती।
कायनात, अपना मुंह बंद करो वरना मैं तुम्हें दरिया में फेंक दूंगी, समझ रही हो?
तो इससे आपकी नवासी नेक नाम नहीं बन जाएगी और चीखने चिल्लाने से गुनाह कम नहीं हो जाते। मुझ पे गुस्सा मत कीजिए। अगर उस लड़की पर लगाम लगाई होती ना तो आज हमारे खानदान का नाम बदनाम नहीं होता। मैं मान लेती हूँ कि दुआ लापरवाह निकली, लेकिन आप तो समझदार थी ना, आपकी भी तो नवासी है ना, भरोसे का आलम लिए हुए फिरती। देख लीजिए आज मन्नत ने क्या किया, आपके भरोसे का जनाजा उठा दिया। अब उसी जनाजे को अपने कंधे पर उठाइए और जिंदगी भर रोते रहिएगा। मैं लिख के देती हूँ, मन्नत के बालों में चांदी उतर आएगी, लेकिन कोई भी शरीफ खानदान उसे अपनी घर की बहू नहीं बनाएगा, क्योंकि कोई भी लड़का ऐसी बदचलन लड़की को अपनी दुल्हन नहीं बनाना चाहेगा, कभी नहीं बनाना चाहेगा।
कायनात, मैं फिर से कह रही हूँ, अपनी
मैं बनाऊंगा मन्नत को अपनी दुल्हन।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री।